Hello everyone, welcome to this video. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को अभी तक तो पता चल ही गया होगा कि जो Delhi University ने प्रेस रिलीज जारी करके पूरा एडमिशन का शेड्यूल जारी कर दिया है कि कब एडमिशन होगा, कब क्लासेस चलेंगी, क्या क्या डेट्स हैं लास्ट वगैरह। तो और CSAS portal का सेकेंड फेज स्टार्ट हो चुका है एंड करेक्शन विंडो भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो जिन भी बच्चों ने CSAS Phase 1 में रजिस्ट्रेशन कर लिया था उनके लिए CSAS Phase 2 खुल चुका है। वो जाकर के अपने क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट में मैपिंग कर सकते हैं, मतलब कि क्लास ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट थे वही सब्जेक्ट्स आपने CUET में दिए हैं या नहीं दिए हैं, उसको येस नो करके देख लेना, फिर फर्दर प्रोसीड कर लेना। फिर आपको फिर आपको आ जाएगा वहाँ पर कि ये कि मतलब कौन कौन से कोर्सेज में आप एलिजिबल हो और क्या स्कोर बनता है, वो सब भी डिस्प्ले हो जाएगा आपको, ठीक है। तो काफ़ी स्मूथ हो गया है प्रोसेस। और जो बच्चे अभी तक नहीं रजिस्ट्रेशन किए भाई, आप वेट किस चीज़ का कर रहे हो, आप किस चीज़ का वेट कर रहे हो, आप जाके अभी रजिस्ट्रेशन करो फेज़ वन में एंड फिर उसके बाद आपको फिर फर्दर उसके बाद फेज़ टू खुल जाएगा चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपके लिए। कब मतलब बहुत लोगों को तो कन्फ्यूजन है कि फेज़ टू फेज़ वन क्या है, ये भी नहीं समझ में आया। अरे भाई ड्यू में एडमिशन लेना है तो CSAS portal पे जाओ, फेज़ वन में रजिस्ट्रेशन करो, उसके बाद फिर फेज़ टू भी आपके लिए खुल जाएगा, बिकॉज जो पहले से रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं फेज़ वन में उनके लिए तो अभी खुल गया है, लेकिन आपके लिए खुल जाएगा चौबीस घंटे के अंदर अंदर। तो आप जल्दी से फेज़ वन में एटलीस्ट कर लो रजिस्ट्रेशन की चौबीस घंटे में फेज़ टू खुल जाए आपके लिए। बहुत कम टाइम है, चौबीस जुलाई को बंद हो जाएगा सारा ये चीज़, फिर आप ड्यू में एडमिशन लेने के लिए फिर देखते रह जाना, ठीक है। मिड एंट्री होगा तो वो बाद में होगा, लेकिन अभी ये भरना जरूरी है, अभी टाइम है तो क्यों नहीं आप लोग फिल कर रहे हो। काफ़ी लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि कब खुलेगा कब खुलेगा। अरे आप वो तो खुल गया अब फेज़ टू, और जो बंदे अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए फेज़ वन में वो किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, तो वो लोग जरूर कर लेना, ठीक है। तो और इसका लास्ट डेट है पाँच बजे तक, चौबीस जुलाई दो हज़ार तेईस को पाँच बजे तक सब बंद हो जाएगा। उसके बाद पाँच बजे तक डेट है, पाँच बजे के बाद बंद हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच बजे का वेट मत करना, पहले ही कर लेना, ठीक है। करेक्शन विंडो भी खुल चुका है, अगर आपने फेज वन में भरते टाइम कोई गड़बड़ कर दिया है तो उसमें आप करेक्शन कर सकते हो। एंड अभी तक जिन्होंने फेज वन में नहीं भरा है वो बहुत ध्यान से भरना, गड़बड़ मत कर देना, बिकॉज यहाँ पे करेक्शन विंडो में कुछ ज़्यादा फायदा नहीं है। यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीज़ें जो आप जो है एडिट नहीं कर सकते हो, आप अपना नेम नहीं एडिट कर सकते हो, ना फोटोग्राफ एडिट कर सकते हो, ना अपना सिग्नेचर चेंज कर सकते हो, ना ही आप अपना जेंडर चेंज कर सकते हो, ना ही आप अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी बदल सकते हो, ना मोबाइल नंबर बदल सकते हो, ना कैटेगरी बदल सकते हो। तो ये सब चीज़ें नहीं बदल सकते हो, तो ये सब चीज़ें तो बहुत ध्यान से भरना, क्योंकि ये बदले बदल नहीं सकते आप। और बाकी चीज़ें जो है मार्क्स वगैरह या फिर चीज़ें वो सब चेंज कर सकते हो। तो अगर उसमें गलती किया है आपने तो वो जाके करेक्शन विंडो को ओपन करके देख लो, वहाँ पे आप करेक्ट कर लेना, ठीक है। और करेक्शन विंडो का जो लास्ट डेट है वो बीस जुलाई को है, पाँच बजे, बीस जुलाई, ठीक है, ध्यान रखना डेट। ये सब तो पता होगा सबको। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ध्यान सुन लो, उसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। अभी डेट्स वगैरह मैं बाद में डिस्कस कर दूंगा, सबसे पहले ये वाला देखो, यहाँ लिखा हुआ है extra allocation in first round, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार जो है ड्यू ने ये सोचा है कि वो पहले ही राउंड में एक्स्ट्रा 20% एक्स्ट्रा अलॉटमेंट करेगा obc, general और ews कैटेगरी वालों के लिए, सभी कॉलेजेस में सभी कोर्स के लिए 20% एक्स्ट्रा अलॉटमेंट फर्स्ट राउंड में ही कर दिया जाएगा। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि देखो ऐसे पिछले साल जो हुआ था उसमें क्या हुआ था कि तीन चार राउंड हो गया था, फिर स्पॉट राउंड हुआ था, मतलब पिछले साल तो दिसंबर तीस तारीख तक एडमिशन चला था, बहुत लेट हुआ था स्टार्ट, बट दिसंबर तीस तारीख तक एडमिशन चला था पिछले साल ड्यू में, तो बहुत लेट हो गया था उस सेमेस्टर।
ऐसा इस बार नहीं चाहता है ड्यू कि थोड़ा सा भी लेट हो, इस बार 16 अगस्त से चालू करना है सेमेस्टर तो चालू करना है। इसके लिए बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है ड्यू एंड यूजीसी भी स्ट्रिक्ट हो गया है, इसलिए पहले ही राउंड में, पहले ही अलॉटमेंट राउंड में 20 परसेंट एक्स्ट्रा अलॉटमेंट किया जाएगा general obc और ews कैटेगरी वालों के लिए, और 30 परसेंट एक्स्ट्रा अलॉटमेंट किया जाएगा sc st और pwd कैंडिडेट के लिए। मतलब आपको preference list बहुत ढंग से भरना है। अब आप अच्छे से प्रेफरेंस नहीं भरोगे तो फिर आपको गया काम से, क्योंकि फर्स्ट राउंड में ही मैक्सिमम लोगों को मिल जाएगा, जो भी कुछ ना कुछ सीट तो अलॉट हो ही जाएगा फर्स्ट राउंड में अगर आप ढंग से प्रेफरेंस भरोगे, क्योंकि ड्यू भी यही चाहता है बीस परसेंट अब एक्स्ट्रा कर दिया अलॉटमेंट, मतलब कि वो वेट नहीं करेगा, वो जानता है कि college में कितना सीट है और क्या चीज़ें नहीं होती है, पिछले साल का डेटा उसके पास है, वो सब डेटा उसके पास है, उसके हिसाब से वो सबको अलॉटमेंट करेगा जो जिसका प्रेफरेंस ढंग से भरा होगा, जो जैसे मार्क्स के अकॉर्डिंग जितना है सबको प्रेफरेंस मतलब अलॉट किया जाएगा, सीट अलॉट हो जाएगा फर्स्ट राउंड में, बीस परसेंट एक्स्ट्रा हो जाएगा general obc वालों के लिए, ews वालों के लिए, और तीस परसेंट एक्स्ट्रा अलॉटमेंट होगा sc st और pwd वालों के लिए। इसलिए बहुत ध्यान से आपको प्रेफरेंस भरना है। प्रेफरेंस भरने में कोई दिक्कत आ रहा है तो मेरा पर्सनलाइज प्रेफरेंस ले लो, वन जीरो वन रुपीज़ सिर्फ लगेंगे और पर्सनल आपकी कैटेगरी और कोर्स के अकॉर्डिंग आपको तैयार करके दे दिया जाएगा, आपको मैं खुद बना करके दूंगा और कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि बहुत लोग अभी भी कंफ्यूज है। सारे वीडियोज़ नेट पे अवेलेबल हैं, वेबसाइट पे सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, फिर भी बहुत लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। तो ठीक है, अब उतना समझने का समय भी नहीं है, अगर आप ज़्यादा लेट करोगे और गलत सलत भर दोगे तो एडमिशन तो आपका वैसे भी गड़बड़ा जाएगा। इसलिए बेटर होगा कि एक सौ एक रुपया जो सिंपल सा अफोर्डेबल इसलिए मैंने रखा है सबके लिए, और फ्री इसलिए नहीं रखा है बिकॉज काफ़ी मेहनत लगता है। ऐसे ही मैं कंप्यूटर से जनरेट करके आपको प्रेफरेंस नहीं दे दूंगा, मैं खुद अपने दिमाग से और जो भी मुझे अभी तक का एक्सपीरियंस तीन साल से एडमिशन प्रोसेस देखते हुए और समझते हुए हर college में ड्यू के मैक्सिमम college में मैं जा चुका हूँ, देख चुका हूँ, और मैं खुद टॉप टॉप college में पढ़ता हूँ साउथ कैंपस को, तो मुझे बहुत चीज़ें आइडिया है, उन सब आइडिया एक्सपीरियंसेस और नॉलेज को मिला करके आपको प्रेफरेंस बनाऊंगा एंड बेस्ट प्रेफरेंस बना कर दूंगा। इसलिए वन जीरो वन चार्ज लग रहा है। और यूट्यूब पे इसलिए नहीं मैं पूरा बता रहा हूँ बिकॉज अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग प्रेफरेंस होता है। मैं और लोगों की तरह नहीं हूँ कि दूसरे का मतलब लाइफ बर्बाद कर दूँ। और लोग तो मतलब कुछ भी प्रेफरेंस बना के यूट्यूब पर दे रहे हैं। इंस्टाग्राम पर मैंने देखा हुआ है हर एक पेज पे अलग अलग प्रेफरेंस लोग दे रहे हैं, मतलब एक ही प्रेफरेंस को लोग कॉपी करके पोस्ट करते जा रहे हैं व्यूज और लाइक के लिए। बट मैं ऐसा करके किसी का भला मतलब मैं किसी एक आदमी का भी नहीं चाहता हूँ कि गलत हो जाए, क्योंकि वो सब गलत प्रेफरेंस है। बहुत सारा लोग नेट पर से कहीं से उठा के डाल दे रहा है, जबकि भाई प्रेफरेंस बहुत पर्सनल चीज़ होता है, वो आपके कोर्स पर डिपेंड करता है, आपके कैटेगरी पर डिपेंड करता है, आपका क्या इंटरेस्ट है उस पर डिपेंड करता है। वो अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है, सबके लिए सेम प्रेफरेंस कभी नहीं हो सकता। इसलिए एक preference list का वीडियो बना देना उतना ठीक नहीं है, वो एक कॉमन है आइडिया देने के लिए लोगों को, बट इसमें बहुत लोग फंस जा रहे हैं और गलत गलत भर रहे हैं। इसलिए ये पर्सनलाइज preference list लॉन्च किया हूँ और इसीलिए इसके चार्ज किए जा रहे हैं, बिकॉज काफ़ी मेहनत वाला काम है और ये बहुत सही चीज़ है, इसी से आपका असली हो पाएगा। अदरवाइज आप सिर्फ और अगर आप खुद वेल अवेयर्ड हो, चीज़ें आपको ढंग से रिसर्च कर ली है आपने, तो आप खुद से बनाओ तो बहुत बेटर है। अगर खुद से नहीं बना पा रहे हो तो आपको सर्विस दिया जा रहा है तो आप उसका फ़ायदा उठा सकते हो, ठीक है। तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना लिंक, आप मैंने preference list जो मेरा पर्सनलाइज preference list जो मैंने लॉन्च किया है उसका फॉर्म लिंक डाल दिया मैंने डिस्क्रिप्शन में, उस फॉर्म को भर देना, आपसे कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा, फिर आप, आपका प्रेफरेंस बना के आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो अब तो ये समझ गया ना एक्स्ट्रा एलोकेशन वाला पूरा कहानी जो इस समझाने के लिए मैं वीडियो बना रहा था।
अब कहानी है कि वेबिनार वगैरह भी लॉन्च करेगा ड्यू जो है आपको, तो उस वेबिनार वगैरह को भी सुन सकते हो आप। बाकी प्रेफरेंस बहुत ज़रूरी है कि अभी बना लेना, उनको चौबीस तारीख की लास्ट डेट है तो टाइम कम है। अब आप देख सकते हो ये वाला, और पता ही होगा लोगों को, अभी तक तो सब लोगों को पता चल चुका होगा। सत्रह तारीख से स्टार्ट हो गया था C S S phase two, और उसके बाद फिर आपको चौबीस जुलाई चौबीस जुलाई तक प्रेफरेंस फिलिंग चलेगा। अगर सत्ताईस जुलाई को पाँच बजे ऑटोमेटिक लॉक कर देगा आपका प्रेफरेंस। अगर आपने सबमिट करना भूल गए या फिर आप सबमिट नहीं किए हो तो आपने जो प्रेफरेंस डाला था, भरा था उसमें, उसको ऑटोमेटिकली लॉक कर देगा, ठीक है। उसके बाद जुलाई उनतीस तारीख को पाँच बजे सिमुलेटेड लिस्ट डिक्लेयर होगा, जिसमें ये आइडिया लग जाएगा कि कितने लोगों ने किस कोर्सेज के लिए कितना अप्लाई किया है। उसके बाद फिर एक खुलेगा एक बार फेसेस का, जिसमें आपको प्रेफरेंस चेंज करने का ऑप्शन आएगा, मतलब री ऑर्डर कर सकते हो आप। सिमुलेटेड लिस्ट को देख करके आप अपना माइंड को बदल सकते हो, तो उसके लिए भी ऑप्शन खुलेगा, ठीक है। तो वो बहुत ध्यान से, मतलब उस टाइम मतलब बहुत क्रिटिकल फेज होगा, बिकॉज अभी तो एक क्रिटिकल फेज है कि प्रेफरेंस बनाना अच्छे तरीके से, फिर उस टाइम वो क्रिटिकल फेज होगा कि उस सिमुलेटेड लिस्ट को देख करके चेंजेस करना अपने प्रेफरेंस में, जिससे कि आपका एडमिशन कंफर्म हो जाए। तो उसके लिए भी निश्चिंत रहो, अगर आप मेरा पर्सनलाइज प्रेफरेंस लेते हो तो उसी में सारा चीज़ आपको इंक्लूड कर देगा, आपको कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ेगा, उसी में आपको एडमिशन कराने कराने तक आपको आ, साथ दिया जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद फिर यही सब है, लिस्ट देख सकते हो आपकी कैसे फर्स्ट डिक्लेयर हुआ, मतलब फर्स्ट एलोकेशन राउंड है आपको एक तारीख को, एक अगस्त को पाँच बजे डिक्लेयर हो जाएगा, और सबको जिसको सीट मिला होगा उसको फर्स्ट राउंड का सीट मिलेगा, उसमें आपको एक्सेप्ट करना होगा सीट एक से लेकर चार तारीख तक, फिर पाँच तारीख तक आपको कॉलेज वेरीफाई वगैरह कर देगा, छः तारीख तक आपको फ़ी पेमेंट करना होगा, फिर आपको सात तारीख को डिस्प्ले हो जाएगा, मतलब जो भी वैकेंट सीटें बची हैं वो डिस्प्ले कर दिया जाएगा, और सेकेंड राउंड में फिर आपको खोल दिया जाएगा यहाँ पे अपने प्रेफरेंस को री ऑर्डर करने के लिए सात तारीख को आठ सात से आठ के बीच में आप कर सकते हो। तो ये सब बाकी चीज़ें देख ही रहे हो आप, उसको मैं आपको खुद से आप इस को डाउनलोड करके समझ लेना। तो बस इतना ही था, बाकी कोई डाउट हो तो कमेंट करना, एंड प्रेफरेंस बुक को जल्दी से बुक करो अगर अच्छा कॉलेज सिक्योर करना चाहते हो और नंबर कम आए हैं तो, बिकॉज जिसके ज़्यादा नंबर है उनको तो वैसे भी मिल जाना है अच्छा कॉलेज, जिनके थोड़ा कम नंबर है उन्हीं को तो सारा सारा दिक्कत उन्हीं को तो है, तो बस उन्हीं की दिक्कतों को मैं सॉल्व।